Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, अगर कभी आपने अपने motorcycle, scooty या फिर Scooter के इंजन का काम करवाया है या आप आगे करवाने वाले हो तो इंजन rebuild से जुड़ा हुआ बहुत सारे महत्वपूर्ण बातें हैं जो कि आपके लिए जानना जरूरी है, ताकि एक बार इंजन के काम करवाने के बाद आपके इंजन का लाइफ ज़्यादा हो, हेल्दी रहे, वो सेफ रहे और आपको दोबारा से इंजन का काम करवाने के लिए सर्विस सेंटर या फिर लोकल गैरेज में नहीं जाना पड़े। अब फ्रेंड्स, एक बार जब इंजन का काम हो जाता है तब से लेके जो 1500 किलोमीटर तक गाड़ी चलती है तो ये जो पीरियड है वो कहलाता है ब्रेक इन पीरियड। और इस पीरियड को हम लोग फर्दर तीन अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। पहले है 0 से लेकर 500 किलोमीटर, यानी कि जैसे ही इंजन का काम हुआ तब से लेकर 500 किलोमीटर, फिर है 501 से लेकर 1000 किलोमीटर और तीसरे में है 1000 से लेकर 1500 किलोमीटर। तो इन तीनों ही पीरियड में कुछ चीज़ें हैं जिसको आपको फॉलो करना जरूरी होता है और इसके बारे में हम वीडियो में थोड़ी देर बाद बात करेंगे। अब फ्रेंड्स, जब एक बार इंजन का काम हो जाता है तो आपको आपकी गाड़ी मिलने से पहले कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जिनकी जिम्मेदारी मैकेनिक की होती है और एक बार गाड़ी आपको मिल गया उसके बाद की जिम्मेदारी आपकी होती है। अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि इंजन का काम हो गया है तो सबसे पहले उस टाइम उस ज़रूरी बात यह है वहाँ पे कि जब इंजन को टेस्ट करने के लिए वहाँ पे इंजन ऑयल को डाला जाता है, यानी कि मोबिल को डाला जाता है, तो यहाँ पे गौर देने वाली बात यह है कि वहाँ पे सिंथेटिक या फिर सेमी सिंथेटिक इंजन ऑयल को नहीं डालना चाहिए। इसके जगह में जो कन्वेंशनल मिनरल इंजन ऑयल होता है, जो मोबिल होता है, उसे डालना चाहिए। अब इसके पीछे का टेक्निकल रीज़न भी मैं आपको समझाता हूँ। जो सिंथेटिक और सेमी सिंथेटिक जो ऑयल होता है वो ज़्यादा गाढ़ा होता है, वो ज़्यादा चिपचिपा होता है और जिस वजह से क्या होता है कि जो हमारे जो इंजन में पिस्टन रिंग या फिर जो सिलेंडर वॉल या फिर सिलेंडर का बोर का जो काम हुआ है तो वहाँ पे क्या होता है कि उन पार्ट्स को सीटिंग करने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि भले जितनी मर्जी ओरिजिनल पार्ट्स आप लगवा लो या बोरिंग वगैरह का काम करा लो, हर एक जो नया सरफेस होता है वहाँ पे इम्प्योरिटीज़ होती है और इन इम्प्योरिटीज़ को स्टार्टिंग में जैसे ही हम इंजन को स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि पिस्टन रिंग जो होता है वो सिलेंडर वॉल के साथ लगातार टकराते रहता है और इनके सरफेस के बीच कोई भी इम्प्योरिटी हो तो वो क्या होती है कि वो वेयर होने लगती है। आपस में इन पार्ट्स के घिसने की वजह से उनका वेयर एंड टेयर होता है। इसलिए ये ज़रूरी होता है कि इंजन को स्टार्ट करने के बाद कुछ मिनटों तक इन पार्ट्स का आपस में friction हो, ताकि इनके सरफेस में जितने भी इम्प्योरिटीज़ है वो क्लियर हो जाए। और ये पॉसिबल हो पाता है कन्वेंशनल मोबिल को यूज़ करने की वजह से। सिंथेटिक मोबिल में ज़्यादा गाढ़ापन होने की वजह से ऐसा करना पॉसिबल नहीं हो पाता है।
इसके बाद इंजन की टेस्टिंग की जाती है और ये जो इंजन की टेस्टिंग होती है वो दो स्टेज में होती है। पहला आइडल के पोजीशन में, यानी कि motorcycle को खड़े करके, और दूसरा रनिंग पोजीशन में। अब देखिए पहले क्या किया जाता है कि सबसे पहले इंजन को स्टार्ट किया जाता है और उसे कुछ देर तक गर्म होने दिया जाता है, 10 से 15 मिनट, 20 मिनट। ये मैकेनिक को पता होता है कि उस इंजन में क्या-क्या काम हुआ और उस हिसाब से उसे छोड़ा जाता है थोड़ी देर तक स्टार्ट करके। उसके बाद उसे थ्रॉटल दिया जाता है, यानी उसमें एक्सेलेरेटर दिया जाता है। लेकिन यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि जब हम एक्सेलेरेटर दे रहे हैं आइडल के पोजीशन में motorcycle को खड़े करके, उस टाइम पे हम लोग को 50% से ज़्यादा आइडल देने से बच, थ्रॉटल देने से बचना चाहिए। और इसके साथ एक और चीज़ गौर करने वाली बात है कि ऐसा नहीं है कि 40 पकड़ लीजिए मतलब कि लगातार दिए जा रहे थ्रॉटल, ये भी नहीं करना है। आपको स्पीड वेरी करना है आराम से, जेंटली, स्लो स्लो, 10 15 20 बढ़ाए, फिर घटाए, फिर बढ़ाए, और इस तरह से आपको इंजन को गर्म करना है। और इंजन को गर्म करने के बाद चेक किया जाता है कि सबसे पहले तो कोई तरह का ऑयल लीक वगैरह हो रहा है कि नहीं हो रहा। दूसरा ये चेक किया जाता है कि कोई नॉइज़ हो रहा है कि नहीं, मतलब कि मेटल्स के टकराने का आवाज़ वगैरह कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और उसके बाद चेक किया जाता है कि वाइब्रेशन, कि वाइब्रेशन तो नहीं हो रहा इंजन में। अगर सब कुछ ओके होता है उसके बाद इंजन को बंद कर देना चाहिए और उसे ठंडा होने देना चाहिए। और इसके बाद होता है लोड टेस्टिंग, और ये होता है motorcycle, scooty, scooter कुछ भी हो उसे चला के। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब आप टेस्ट करो, लोड टेस्टिंग करो चला के, उस टाइम पे ये गौर करने वाली बात है कि ट्रैफिक की कंडीशन नहीं होना चाहिए। अगर मतलब कि खुला रास्ता हो तो ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा अच्छी तरह से टेस्टिंग हो पाता है। और सबसे पहले क्या करो, आपकी स्पीड जो होना चाहिए, यानी कि जो थ्रॉटल होना चाहिए वो होना चाहिए ज़ीरो से लेकर सत्तर परसेंट के आसपास, उसे जेंटली करना है और स्लो, मतलब कि एक कांस्टेंट नहीं लेके चलना है, कम बेसी करके उसे चलाते रहना है। और ये जो टेस्टिंग होता है ये अराउंड बीस से तीस मिनट के आसपास होता है। अब देखिए कुछ देर तक चलाना है जीरो से सत्तर के थ्रॉटल में, और जब लगे कि सब कुछ सही है तो उसके बाद कुछ और देर के लिए, यानी कि पाँच दस मिनट के लिए पचास से अस्सी के थ्रॉटल के बीच में आसपास इसे ले जाके इसे चेक करते रहना है। और जब ये दोनों ही कंडीशन में ये पास हो जाता है, किसी तरह से इंजन में लीक वगैरह कुछ नहीं होता है या हीटिंग का बहुत ज़्यादा इशू नहीं आता है, तो फिर यहाँ पे एक बात तो मालूम चल जाता है कि इंजन का काम सही तरह से हो गया है। और इसके बाद ये जो motorcycle है जिसमें आपका काम हुआ इंजन का, ये फिर आपको मिल जाता है और इसके बाद आगे की जिम्मेदारी आपकी होती है। फ्रेंड्स, इंजन का काम होने के बाद कम से कम हज़ार से पंद्रह सौ किलोमीटर तक कुछ चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखना ज़रूरी होता है। सबसे पहले कि आप अपनी गाड़ी को लगातार एक ही कांस्टेंट स्पीड में लंबी दूरी तक नहीं चलाएं। आप स्पीड को वेरी करते रहे, तीस, पैंतीस, चालीस, पचास, फिर पैंतालीस, वो वेरी करते रहे, ये बहुत ज़रूरी होता है।
दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप अपने इंजन को कम से कम नए कंडीशन में क्या करें, आप हीट करने से बचाएं, हीटिंग होने से उसे बचाएं, गर्म होने से बचाएं। और ये आप कर सकते हो, आप कोशिश करो कि आप ट्रैफिक वाले एरिया में कम जाएं। इसके साथ ही आप लगातार लंबी दूरी को तय नहीं करें, और अगर आपको लंबी दूरी जाना भी है तो आप जर्नी को ब्रेक कर करके, मतलब 50-60 किलोमीटर के आसपास में एक बार रेस्ट ले, 15-20 मिनट 25 मिनट, फिर जर्नी को कंटिन्यू करें। तो इस चीज़ की कोशिश करें। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको आपकी गाड़ी के स्पीड पे ध्यान देना है। आप कोशिश करो कि मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जैसे ही इंजन का काम हुआ है तब से लेकर कम से कम 500 किलोमीटर तक, एटलीस्ट वहां तक आपको कोशिश करना है कि आप 55 के स्पीड को क्रॉस नहीं करें। कभी-कभी हो जाए तो चलो ठीक है, लेकिन 50, 55, 45 आप इसे ही कंटिन्यू करते रहे ताकि इंजन के क्रैंक शाफ्ट का जो RPM है वो उसी के अकॉर्डिंग हो। उसके बाद जैसे ही 500 किलोमीटर पार हो जाए तो आप करीब 1000 किलोमीटर तक कोशिश करो कि 60-65 इसी स्पीड को हाईएस्ट अपना लेके चलो। और फिर उसके बाद करीब 1500 किलोमीटर तक आप कोशिश करो कि 70-75 कभी 80 भी चला जाए, लेकिन 70-75 के स्पीड को ही अपना हाईएस्ट स्पीड मान के चलो, इसे आप फॉलो करो। ये बहुत ही ज़रूरी होता है। नए एक तरह से जो आपका rebuild engine हुआ वो नया इंजन ही होता है, और जैसे ही आप नई गाड़ी खरीदते हो तो उस टाइम पे जो रनिंग पीरियड होता है, जो ब्रेकिंग पीरियड होता है, उसी तरह से इंजन का काम करवाने के बाद भी इस पीरियड को फॉलो करना बहुत हद तक ज़रूरी होता है। और उसके बाद जैसा आपको आपका मैकेनिक सजेस्ट करे, 1000 किलोमीटर में आपको बुलाए, 1500 में बुलाए, 2000 में बुलाए, जिस किलोमीटर में दोबारा से आपको बुलाए तो आपको वहाँ पे फिर से अपने इंजन ऑयल को चेंज हर हाल में कराना ज़रूरी होता है। आप मोबिल को चेंज कराएं और इस टाइम पे कोई ज़रूरी नहीं कि आप कन्वेंशनल मोबिल डालें, आप सिंथेटिक भी डाल सकते हैं, सेमी सिंथेटिक भी डाल सकते हैं, फुली सिंथेटिक। ये डिपेंड करता है कि आपके गाड़ी के इंजन के सीसी के हिसाब से आपकी कंपनी ने कौन से ग्रेड का मोबिल आपको सजेस्ट किया है, आप वो फिर डला सकते हैं। उसके बाद कोई दिक्कत नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, ये कुछ इंपॉर्टेंट रोल थे जो इंजन ओवरऑलिंग के बाद, इंजन के rebuild के बाद फॉलो करने चाहिए। I am sure आज का ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल होगा, आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.